Tecno ने एक नया budget phone launch कर रहा है, जिसके specs नायर बहुत ही जादा crazy है, अपने price segment को लेके, इसके अंदर आपको 6GB RAM देखने को मिलता है, Type-C port है, dual speaker है, 90Hz का panel है, और जो design है, same iPhone जैसा दिखता है, तो देखो मैं बहुत जादा excited था इस phone को देखने के लिए, तो सबसे परें बॉक् तो नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं है, आपको जो है charger और case दोनों मिल जाता है, तो देखो यह है नया Tecno का Spark Go 2024 edition, अब देखो यह ना एक first impression है, मैं अभी just phone को box से निकाला है, और मैं आपको अपने साथ जो मेरा experience है, मैं वो शेयर करूँगा, तो सबसे पहले जो in-hand feel है phone का, व overall जो button का feel है, वो काफी जादा मैं तो फिर भी बोलूँगा, इतना बुरा नहीं लग रहा है, अब speaker जो उनने बता है कि इसके अदर को stereo speaker देखने को मिलता है, सच में loud है, मैं अभी test करा, बट clarity में बोलूँगा, उतनी जादा amazing नहीं है, बट यह है लेकिन आपको easily सुना ही जाएगा और फिर भी जो बाकी जो budget phone आते हैं उन से काफी जादा better speaker है और loud है, बाकी इसके दर देखो आपको dual SIM app लगा सकते हो, प्लस microSD का भी support है, लेकिन यह है यह 4G phone, आप इतने कम price पर भी 5G expect नहीं कर सकते हैं, और अगर मैं performance की बात तो तो देखो यहाँ पेना आपक आपको पहली बात Android Go Edition मिलता है, जोगी थोड़ा lightweight रहता है आपके normal Android से, अब यहाँ पे डेली टास मेरे को decent performance लगा है, अगर आप एक एंट्रेल मतल सबसे पहला smartphone ले रहे हो, या फिर किसी आपको parents को देना है, जो जादा use नहीं करते हैं, उनके लिए मेरे को phone काफी जादा और मेरे हिसाब से Android Go रहते हुए आपको जादा issue नहीं आया क्योंकि काफी जादा light ये OS रहता है, लेकिन एक चीज नहीं को बहुत बहुत जादा इंप्रेस करा है कि जो इसके पोर्ट आपको Type-C देखने को मिलता है, अब देखो Type-C मेरे हिसाब से काफी जादा अच्छा म 90Hz का पैनल है, लेकिन ये इतना सस्ते वाला फोन भी ना, आपको 90Hz का पैनल दे रहा है, HD resolution है, लेकिन मेरे साफ से पैनल कॉलिटी अच्छी है, जादा बुरी नहीं है, अगर outdoor brightness की बात करें तो अभी मैंने वो टेस्ट नहीं है, लेकिन में को इंडोर काफी डिसेंट लगा अगर लेकिन अच्या से आपको अपको आपको आपको अपको आपको चाहिए हो तो और फ्रेंट में ना एट मैंसल एक एक यह सबस्त लेकिने प्लस आपको अपको अपको अगर खुला लूल लॉट में इमिज लोगे तो शायद थोड़ा डिसेंट आपका इमेज आ घाए और चार्जिंग सपोर्ट की बात करें तो 10W का चार्जिंग सपोर्ट है तो हाँ इसमें तो क्या ही कह सकते है अभी इतनी जल दिसमें फास चार्जिंग हम नहीं देखने को मिलेगा हाँ लेकि एक सबसे खास फीचर प्राद है जैसे आपने देखा की आइफोन का डिजाइन ह आपको देखने को मिलता है फीचर अब यह कुछ इसफुल नहीं है जैसे कुछ-कुछ एनिमेशन आजा है गर आपका चार्जिंग जब यह लगता है तब यह अनिमेशन देगा जब आपका तब आपका एनिमेशन लाके देता है कुछ यूसफुल-ness नहीं है बस एक एस्ट और एक और में को अच्छी क्याले कि आपको 32G भी स्टोरेज नी, सीजरे जो बेस विरेंट मेरा 64G भी स्टोरेज के साथ आथा तो आपको स्टोरेज में जादा इशू नहीं होगा, जो मेरे साथ से एक मेजर यूएस पी है क्योंकि आपको इंपोर्टेंट फीचर है क्योंकि इसके लिए साथ हजार तक क्या राउंड ये रहेगा फोन, तो काफी जादा एक अच्छा मेरे को डिवाइस लगा है, बाकि आपको मेंटिशन बताना गएर आपको इसका डिटेल रिव्यू चुई होतो, और अगर वीडियो पसंद दा तो प्लीज वीडियो को लाइक करते और चनल को सब्सक्राइब